नमस्कार, आज चूरमा लड्डू बनाएंगे। यह बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे, आप बहुत ही इजीली बना सकते हैं। इसके लिए अगर दरदरा आटा मिलता है तो वो ले लें, या फिर नॉर्मल आटा लेकर थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूंद लें। बहुत ही अच्छा आटा गूंद कर रेडी हो गया है। अब तवा गरम करेंगे। उसमें अगर आप मोटी रोटी बनाते हैं तो मोटी रोटी थोड़ी बना लें और इस तरह से बेल कर मैंने रोटी बना लिया है। रोटी बनाते टाइम आप इसमें घी भी लगा सकते हैं। मैं नॉर्मल बना रही हूँ, कम घी वाला बना रही हूँ। तो इसको इसी तरह से फुलाकर निकाल ले रही हूँ। रोटी बनकर रेडी है। अब रोटी को तोड़ लेंगे और मिक्सर जार में डालकर थोड़ा दरदरा ही पीसेंगे। अब पैन को गरम करेंगे, घी डालेंगे दो चार चम्मच। अब उसमें ड्राई फ्रूट्स जो है हमारे पास उसको भून लेंगे। अब उसमें पीसी हुई रोटी को मिला देंगे और थोड़ा भून लेंगे। यह पका हुआ है, ज़्यादा भूनने का ज़रूरत नहीं है। अब इसको निकाल लेंगे। अब उसी पैन में थोड़ा गुड़ गरम कर लेंगे। आप चाहें तो चीनी में भी बना सकते हैं। गुड़ जब पिघल जाएगा, थोड़ा अच्छा गरम हो जाएगा, तब इसमें भुना हुआ रोटी और ड्राई फ्रूट्स को मिला देंगे। इसको थोड़ा मिलाने के बाद थोड़ा जब हल्का ठंडा होगा, थोड़ा गर्म ही रहेगा, तभी लड्डू बांध लेंगे। तो चूरमा का लड्डू बनकर तैयार हो जाएगा। किसी भी साइज का आप बना सकते हैं। टेस्टी हेल्दी बना है।